पुरुषों के शर्ट के लिए पीछे का टुकड़ा मार्क करना और काटना। पिछले पाठ में हमने पुरुषों की शर्ट के सामने के टुकड़े के लिए कपड़े काटे। उद्देश्य, इस पाठ के अंत में आप कपड़े पर पुरुषों के शर्ट का पीछे का टुकड़ा मार्क कर पाएँगे और काट पाएँगे। देखते हैं कि कपड़े पर पीछे के टुकड़े को कैसे मार्क किया जाए। पहले कपड़े पर निशान करने और काटने की सुविधा के लिए पैटर्न की दिशा बदलते हैं। अब छाती के घेरे की एक चौथाई से चार इंच अधिक कपड़ा मोड़ें और मोड़े हुए किनारे को अपने करीब रखें। यहाँ यह तेरह इंच है। एक प्रारंभिक बिंदु को मार्क करें, डेढ़ इंच नीचे की तरफ़ और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु दो होगा। बिंदु दो से मोड़ की ओर सवा इकतीस इंच नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु तीन है। दोनों बिंदुओं से मोड़ की ओर समकोण लाइनें खींचें। बिंदु दो से सवा नौ इंच नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु आठ है। फिर से बिंदु दो से दस इंच नीचे नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु छह है। बिंदु छह से समकोण रेखा खींचें। बिंदु छह से सवा दस इंच नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु सात है। फिर से बिंदु तीन से सवा दस इंच नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु पाँच है। बिंदु सात और बिंदु पाँच को जोड़ें। बिंदु सात से एक इंच बाहर की तरफ़ नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु चार है। अब बिंदु छह से सवा नौ इंच नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु नौ है। बिंदु आठ और बिंदु नौ को जोड़ें। अब लाइन सात पाँच के मध्य बिंदु को ढूंढें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु दस होगा। बिंदु चार और बिंदु दस को एक घुमाव में जोड़ें। बिंदु आठ से आधा इंच नीचे नापें और एक निशान बनाएँ।
यह बिंदु ग्यारह होगा। बिंदु दो से सवा तीन इंच नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु बारह है। फिर से बिंदु बारह से एक इंच ऊपर की तरफ़ नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु तेरह है। बिंदु तेरह और बिंदु ग्यारह को जोड़ें। बिंदु दो और बिंदु तेरह को एक घुमाव में जोड़ें। बिंदु दो से साढ़े चार इंच नीचे की ओर नापें और एक निशान लगाएँ। यह बिंदु चौदह है। इसी प्रकार बिंदु आठ से साढ़े चार इंच नीचे नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु पंद्रह है। अब बिंदु चौदह और बिंदु पंद्रह को जोड़ें। बिंदु चौदह से सवा दस इंच नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु सोलह है। अब बिंदु सोलह और बिंदु सात को जोड़ें। बिंदु चौदह से साढ़े नौ इंच नापें और एक निशान बनाएँ। यह बिंदु पंद्रह है। बिंदु सोलह से आधा इंच नापें और एक निशान लगाएँ। यह बिंदु सत्रह है। बिंदु पंद्रह से साढ़े चार इंच अंदर की तरफ़ नापें और एक निशान लगाएँ। यह बिंदु पच्चीस है। बिंदु सत्रह और बिंदु चार को एक घुमाव में जोड़ें। बिंदु पाँच से ढाई इंच नापें और एक निशान लगाएँ। यह बिंदु अठारह है। अब लाइन तीन पाँच के मध्य बिंदु को ढूंढें और एक निशान लगाएँ। यह बिंदु उन्नीस होगा। बिंदु उन्नीस और बिंदु अठारह को जोड़ें। अब लाइन उन्नीस अठारह के मध्य बिंदु को ढूंढें और एक निशान लगाएँ। यह बिंदु बीस होगा। इसी प्रकार लाइन बीस अठारह के मध्य बिंदु को ढूंढें और एक निशान लगाएँ। यह बिंदु इक्कीस होगा। लाइन उन्नीस बीस के मध्य बिंदु ढूंढें और एक निशान लगाएँ। यह बिंदु बाईस होगा। बिंदु बाईस से पाव इंच नीचे की ओर नापें और एक निशान लगाएँ। यह बिंदु तेईस होगा। फिर बिंदु इक्कीस से पाव इंच ऊपर की ओर नापें और एक निशान लगाएँ। यह बिंदु चौबीस है। अब एस आकार में बिंदु उन्नीस, तेईस, बीस, चौबीस, अठारह को जोड़ें। इस प्रकार हमने पुरुषों की शर्ट के पीछे के टुकड़े का पैटर्न बना लिया है।
अब देखते हैं कि ड्राफ्ट किए हुए लाइनों के साथ साथ कपड़ा कैसे काटना है, जैसे कि यहाँ दिखाया गया है। पीछे के टुकड़े के दो अलग टुकड़े होंगे, एक योक का टुकड़ा और एक बॉडीज का टुकड़ा। यहाँ दिखाए गए अनुसार योक के टुकड़े की एक कॉपी बनाएँ। इस पार्ट में हमने पुरुषों की शर्ट के पीछे के टुकड़े के लिए कपड़े को मार्क किया और काटा है। अगले पार्ट में हम देखेंगे कि स्टैंडिंग यानी खड़े कॉलर के लिए कपड़ा कैसे मार्क करें और काटें। इसी के साथ हम इस पार्ट के अंत में आ चुके हैं।